हेलो बच्चों, मैं हरीश मठपाल आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने Gyansagar Mathpal चैनल में। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं एक्सरसाइज 5.1 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ का एट्थ पार्ट। तो इसके एट्थ पार्ट को देखते हैं हम लोग। हमें जो एट्थ वाला पार्ट है उसमें कुछ नंबर्स हमें दिए हुए हैं। पहले हमें पता करना है कि वो एपी सीरीज है या नहीं है। अगर एपी सीरीज है तो अगले जो तीन टर्म्स हैं वो हमें निकालना है। तो बच्चों यहाँ पे अगर हम देखें तो सभी जितने भी नंबर्स हैं उनके बीच का डिफरेंस अगर हम देखें तो वो कॉमन है जीरो, क्योंकि सारे नंबर सेम है। तो इसका मतलब सभी नंबर के बीच का डिफरेंस जीरो कॉमन है। तो इसका मतलब ये एक एपी सीरीज है। और बच्चों जब ये एपी सीरीज है तो अगले हमें टर्म्स निकालने हैं। तो बच्चों अगले जो टर्म्स हैं वो भी यही होंगे क्योंकि सारे नंबर तो सेम है। तो इसका मतलब अगले जो टर्म्स हैं फिफ्थ, सिक्स और सेवन्थ वो भी हमारे यही नंबर होंगे माइनस वन बाई टू। इस तरीके से हमें ये जो एट्थ पार्ट है वो बताना है। तो बच्चों अगर हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ का नाइन्थ वाला पार्ट देखें तो नाइन्थ वाला जो पार्ट है उसमें जो नंबर्स हमें दिए हुए हैं वो नंबर हमें बताने हैं कि एपी सीरीज है या नहीं है। अगर एपी सीरीज है तो अगले जो थ्री टर्म्स हैं वो हमें निकालने हैं। तो बच्चों एपी सीरीज तभी होता है जब सभी नंबर्स के बीच का डिफरेंस कॉमन हो। तो सेकंड नंबर में से जब हमने पहला नंबर घटाया तो इक्वल टू टू आया। ऐसे ही हमने तीसरे नंबर और दूसरे नंबर का बीच का डिफरेंस निकाला तो बच्चों वो हमारा निकल के आया इक्वल टू सिक्स। इसका मतलब ये जो नंबर्स हमें दे रखे हैं इनमें जो डिफरेंस है वो कॉमन नहीं है, इसलिए ये एपी सीरीज नहीं है। फिर हमें इसके आगे जो तीन टर्म्स हैं वो नहीं निकालने। ऐसे ही बच्चों उसका टेंथ वाला पार्ट है। टेंथ वाले पार्ट में पहले हमने पता करा कि सभी का डिफरेंस कॉमन है या नहीं है, तो सभी का जो डिफरेंस है वो कॉमन निकल के आया इक्वल टू ए। इसका मतलब ये जो सीरीज हमें दे रखी है ये एपी जो है एक एपी सीरीज है। तो अगले तीन टर्म्स हमें निकालने हैं। हमें चार टर्म्स दिए हुए हैं, तो इसका मतलब है फिफ्थ वाला जो टर्म है वो हमारा होगा A plus four D. A और डी की जगह उनकी वैल्यू रखेंगे तो ये हमारा आ जाएगा ए प्लस फोर ए। ठीक है बच्चों, तो ये हो जाएगा फाइव ए। ऐसे ही सिक्स वाला टर्म निकालेंगे बच्चों तो वो हमारा निकल के आ जाएगा इक्वल टू सिक्स ए। ऐसे ही हम सेवन्थ वाला टर्म निकालेंगे तो बच्चों वो निकल के आएगा A plus six D equal to seven A.
तो इस प्रकार से हमें ये जो टेन वाला पार्ट है ये करना है। फिर इसका दूसरा अगला पार्ट देखते हैं हम लोग। ये हमें नंबर्स दिए हुए हैं। पहले हम पता करते हैं कि ये एपी सीरीज है या नहीं है। तो सभी नंबर्स के बीच का डिफरेंस जब हमने निकाला तो वो डिफरेंस कॉमन नहीं आया, और बच्चों जब कॉमन डिफरेंस नहीं आता तो वो एपी सीरीज नहीं होती। ऐसी ट्वेल्व वाला पार्ट देखते हैं हम लोग। ये नंबर्स हमें दिए हुए हैं रूट में। पहले हम क्या करते हैं, डी निकालते हैं, सेकंड नंबर में से फर्स्ट नंबर घटाते हैं। तो बच्चों सेकंड नंबर क्या है हमारा रूट एट और फर्स्ट नंबर है हमारा रूट टू। फिर जो रूट एट है उसको हमने अंदर फैक्टर किए। तो बच्चों रूट के अंदर कोई नंबर अगर दो बार होता है तो एक बार बाहर आ जाता है। तो रूट एट को हम टू रूट टू लिख सकते हैं, और टू रूट टू में से जब रूट टू माइनस करेंगे बच्चों तो ये हमारा डी जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा रूट टू। ऐसे ही हम क्या करेंगे, थर्ड वाले नंबर में से सेकंड नंबर घटाएंगे तो थर्ड नंबर हमारा रूट एटीन है और सेकंड नंबर हमारा रूट एट है। तो जब हमने रूट एटीन के फैक्टर किए तो three multiply three into two हो गया। बच्चों एट के भी फैक्टर करें, अंदर कोई नंबर अगर दो बार है, जैसे थ्री दो बार है तो एक बार बाहर आ जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा थ्री रूट टू। ऐसे ही ये टू नंबर अंदर दो बार है तो एक बार बाहर आ गया। तो बच्चों यहाँ पे भी डिफरेंस निकल के हमारा आया रूट टू। ऐसे ही हमने फोर्थ में से जब थर्ड वाला टर्म घटाया तो वहाँ पे भी जो डिफरेंस निकल के आया बच्चों वो डिफरेंस हमारा रूट टू ही निकल के आया। इसका मतलब ये जो नंबर्स हैं ये एपी सीरीज में है क्योंकि इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कॉमन है। अब बच्चों अगले तीन टर्म्स हमें निकालने हैं। तो फिफ्थ वाला टर्म हमारा होगा A plus four D, A और डी की जगह अगर हम वैल्यू रखेंगे, ए और डी की जगह अगर हम वैल्यू रखेंगे तो हमारा फिफ्थ वाला जो टर्म निकल के आएगा वो निकल के आएगा फाइव रूट टू। ऐसे ही बच्चों हम सिक्स वाला और ऐसे ही हम सेवन्थ वाला टर्म भी निकालेंगे, ए और डी की जगह उनकी वैल्यू रख देंगे। तो बच्चों इसका अगला पार्ट देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का थर्टीन देखते हैं। तो पार्ट थर्टीन में भी हमें नंबर्स दिए हुए हैं। पहले हम पता करते हैं कि इनके बीच का डिफरेंस कॉमन है या नहीं है। दूसरे में से नंबर घटाया बच्चों तो ये कॉमन डिफरेंस नहीं आ रहा, तो इसका मतलब ये एपी सीरीज नहीं है। ऐसे ही हम इसका फोर्टीन पार्ट देखते हैं बच्चों। तो दूसरे नंबर में से पहला नंबर घटाया तो ये डिफरेंस आया एट। फिर ऐसे ही तीसरे टर्म में से दूसरा टर्म घटाया बच्चों तो ये हमारा जो डिफरेंस निकल के आया ये भी हमारा सिक्सटीन आया। तो डिफरेंस कॉमन नहीं है इसलिए एपी सीरीज नहीं है। ऐसे ही हम इसका फिफ्टीन वाला पार्ट देखते हैं। फिफ्टीन वाले पार्ट में पहले हमने सेकंड नंबर में से फर्स्ट नंबर घटाया तो डिफरेंस हमारा ट्वेंटी फोर निकल के आया। थर्ड टर्म में से सेकंड टर्म घटाया तो डिफरेंस हमारा ट्वेंटी फोर निकल के आया बच्चों। फिर फोर्थ वाले टर्म में से थर्ड टर्म घटाया तो यहाँ पे भी डिफरेंस हमारा ट्वेंटी फोर निकल के आया। तो ये जो नंबर्स हैं ये एपी सीरीज में है। फिर हमने अगले जो तीन टर्म्स हैं वो निकाले, ए और डी की जगह उनकी वैल्यू रख दिया। तो इस तरीके से बच्चों हमने क्वेश्चन नंबर फोर्थ का ये जो पार्ट्स है फिफ्टीन वाला, ये सॉल्व किया। सेवन्थ वाला टर्म भी निकाला। तो इस तरीके से बच्चों में ही करना है।